बाबा सहब सम्मिधार बदवले दुरिया करे गुड़िगार जात पात के मेर मिटवले जय बीन करे ला जहान कि नाई के उ रहे दाभई सारा दुनिया में तू डूड़िला चाहे भीम जैसन माहान नाभई दिल जीवनान सहब रहले उठाने बड़े लिखिके साब बड़िगई ले ग्याने संबिधान लिखने वाले कितना महांग है तो कितनी करे बड़ाई दल तो किसान है तू संबिधान लिखने वाले है साथियो समय बहुत कम है तड़िपार के नाम से जाने जाते हो ऐसे व्यक्ति के हातों में न्याय देने की कमान दे दी गई है वह क्या देंगे आपको इसमें हम भी ए बीड और इसमें इमेंक कर रहा हो और नियंद्रे बड़िसत्य बावाज साथ की विजन के लिए कंद्य से कंद्या मिलाएकर जहां भी आंद्वलन का काईकरव होता है आप जाने का पुड़ा प्रेंद्ध करते हैं आप सब देखरे पर आख नहीं है उसके बाद भी हम कभी भी कर्छ प्रूंस करन ना रहे । ढ़िसे हाँ तो से तक्सितार को अवराधि में कांप आदि का अवरेजह ऑसाग को अ마न देझाव ऊबभ तक रहेगा इंदि बेई झूमार्प, मृर्ति इंदि आदार उंत का अम्ड़िय har! यूटूब के माट्यम से उन्होंने बिहार कराने वाले हैं परन्तों जहां भी सोचर हो रहा हैं दल के साथ, बंचितों के साथ, उन्होंने आवाज बनने का काम किया, तो यह हमारे पुलिस के लोग उनको उठा के जेल में डाल दिये, किए ही हमारी सवासिक्ता है हमारे पढ़ ważne लिके लो बी कि तुमारे पार सियां नहीं है सरकार कमें चल में ढल देगे हमें कोई दoxide नहीं हैं अप्रेहरें और धिकार के लिए हैं हम डरने वाले नहीं है हम सरकट भा सकते हैं लेकिन सर झुकार भुटे नहीं तड़िपार के नाम से जाने जाते हो, ऐसे व्यक्ति के हातों में नयाय देने की कमान दे दी गई है, वो क्या नयाय देंगे आपको? बिहार राज्य की बात हो रही है बिहार राज्य वो है जो देश के अंदर सबसे ज्यादा आइस और आइस देता है लेकिन आप अब सबसे ज्यादा युवां को जेल देने का भी काम कर रहा है जेवीम सभी मेडिया धर्मबद्रों को मेरा नुम बढ़ाया जेवीम इस समान में सभी संतो गुरुओं को मेरा अभिवादन और इस मन पे बैटे हुए सभी सभी महानभाव को मेरा हाजोर के प्रडाम मैं जितिंदर मिर्जापोरी बहुजन सिंगर काशी हिंदू इस से इसमें हम भी ये बीड और इसमें इमेक कर रहा हो और नियंद्रे बोडि सत्य बावशाप की विजन के लिए कंदे से कंदा मिलाएं के जहां भी आन्दोलन का काई करण होता है या कहीं की स्वगित का काई करण होता है वहाँ भी हम जाने का फुरा प्रेयर्थ करते हैं आप सब देकरें कि हमारे पास आख नहीं है उसके सब्सक्राइब करते हैं हम आते हैं कि यूटूब के माध्यम से उन्होंने बिहार करने वाले हैं प्रन्तु जहां भी सोचर हो रहा है दलितों के साथ बंचितों के साथ उन्होंने आवाज बनने का कांग किया तो कि हमारे पुलीस के लोग उठा के जेल में डाल दिए क्या यही हमारी समाजिकता है हमारे परेलिके लोग कहते हैं कुछ लोग ने कहा कि तुम्हारे पास यहांख नहीं है सरकार्ट में जेल में जाल लेगे लेकिन अपने अपने हग अधिकार क्रिया नहीं है हग दरने वाले नहीं है सर कटा सकते हैं लेकिन सर छुकात लगते रहें करते हैं कि आपको काने तक अगर मेरी आवाज चारी है तो आप उनको रियाक करने का प्रयक्ति करें क्योंकि वह हमारे समाज को एक जगाने के कार कराता हमारे समाज में पहन मेंटियों के साथ अटिया चाहर रहा है यह कोई देखने वाला नहीं है लेकिन हम चाहेंगे कि हमें सर का आड़े से के आप गिर सुना दिजे तन जरुन दो लाएं रखेंगे बाबा सहब सम्मिधार बदवले दुर्या करे बुड़कार जाते पात के बेद में तवले जय विम करे राजहां कि नाही के उड़े दाभई सारा दुनिया में तू जोड़ ला चाहे भीम जैसन माहान ना भई सारा दुनिया में तू जोड़ ला चाहे भीम जैसन माहान ना भई दिल जिवन लान सहब राले उठानी बड़े लिखी के साब बढ़ गई ले ग्यानी मारी डेल चाट पाट के माई सारा दुनिया में तू जोड़ ला चाहे भीम जैसन माहान ना भई हो सारा भनियां में तो डूड लार चाहे भीम जाई सन माहान नावाई सार पहुचार चाप जाए भीम एकारे सुनी मनवार साप जाए भीम जाए सारा भनियां में तो डूड लार चाहे भीम जाए सन माहान नावाई उसके लिए तमाम कानून के राष्टे जो है खुल जाते हैं लेकिन हमारे लिए जो है चारो तरफ से हमारे लिए कानून के राष्टे बंद कर दिये जाते हैं और जो है हमें जेल के कारागारों में डाल दिया जाता है इसलिए मैं तमाम यहां को जूटे हुए अपने पहुजन समाज बंचित सोशित तरिक समाज के लोगों को अगार करता हूँ कि आने वाले समय के लिए आपको जड़ना होगा और अपने सहिन कितो करता को बाचानना होगा अब भाई गोल्डेंदास को जेल से रिहा करा करके फिर उनके हाथों में सची प्रतिन धीतों का काम हमको देना होगा तो मित्रों अब हम चाहेंगे कि और सारे साथी जो है हायाए है तो मैं एक बात को आकर अपने बातों को समाप करता हूँ ना रहेगा जुर्म ना रहेगा जुर्म न अब जुर्मियों का आधिकार रहेगा अब रहेगा तो सिर्फ बाबा साहब का प्यार रहेगा भाईचारा रहेगा जब तक रहेगा ये चान सितारे जब तक रहेगा चान सितारे जब तक रहेगा धर्टी अंबर भारत जुडी रहेगा उनका अमर रहेगा यंबेकर अमर रहेगा अम्बेकर बस इतना ही कहकर मैं अपने बातों को समाब करता हूँ